कर सकते हो, सिर्फ यूज करेंगे हम DUMBBELL का। DUMBBELL का यूज करके अपने SHOULDER और BICEPS को ट्रेन करेंगे। बहुत सारे वेरिएशंस देखेंगे भाई, तो साथ में देखो, फॉलो करो। ये कुछ वेरिएशंस आज का दिन हम कर रहे हैं SHOULDER और BICEPS को ट्रेन। आप लोग को भी करना है, आप लोग भी करो। बाकी बात करना इंस्टा पे Gaurav Jha Fitness इंस्टाग्राम है, सारा EXERCISES देखो, फॉलो करो और बेहतर अपना आर्म्स और SHOULDER बनाओ भाई, ठीक है भाई।
तो भाई सबसे पहला EXERCISES हमारा हो जाएगा, करेंगे SHOULDER के साथ। आपको SHOULDER और BICEPS दोनों चीज़ को देखना है, सिर्फ और सिर्फ यूज़ करना है तो DUMBBELL का। तो पहला EXERCISES हमारा होगा, पहले सामने वाले SHOULDER को ट्रेन करेंगे। तो लगा रहे हैं भाई सामने की तरफ फ्रंट रेजेस। DUMBBELL हमारे पास एक ही DUMBBELL होगा, एक ही पेयर ऑफ DUMBBELL होगा, उसी से सारा EXERCISES परफॉर्म करना पड़ेगा। तो ये हमारा पहला नंबर EXERCISES हो जाएगा जिसमें कि फ्रंट रेजेस लगाएंगे DUMBBELL के साथ, एक एक करके अल्टरनेट करके, बस ज़्यादा आपका बॉडी मूवमेंट नहीं होगा। पहला EXERCISES हमारा ये हो जाएगा, फ्रंट वाला SHOULDER आपका इससे इस, इस ऐसे तरीके से एक्टिव हो जाएगा। 20-25 रेपिटेशन लगाने के बाद चलेंगे नेक्स्ट EXERCISES की तरफ भाई। नेक्स्ट हमारा EXERCISES होगा, सिंपल लगाने वाले हैं BICEPS के लिए हैमर कर्ल। देखो एकदम स्लो जाना है, बॉडी में कोई आप मूवमेंट नहीं देख रहे हो कि आप उठा रहे हैं, बॉडी मूव कर रहा है, इधर उधर हो रहा है, नहीं, बॉडी आपका पूरा स्टिल रहना चाहिए। SHOULDER पूरा छोड़ दोगे और जो भी आप DUMBBELL वेट, जो भी आप वेट लिफ्ट कर रहे हो, एकदम ईजी आसान तरीके से ऊपर उठाओगे और अपने BICEPS पे फोकस करोगे। इस SHOULDER के साथ आपको BICEPS आज ट्रेन करवा रहा हूँ मैं, तो दूसरा नंबर EXERCISES ये BICEPS के लिए हो गया हैमर कर्ल। सेम तरीके से फॉलो करो जिस तरीके से मैं करके बता रहा हूँ आप लोगों को, उससे आपको और बेहतर रिजल्ट मिलेगा। चलो तीसरा नंबर EXERCISES हमारा हो जाएगा भाई, सिंपल लगाएंगे पुशअप्स। DUMBBELL रखेंगे सामने SHOULDER से थोड़ा सा बाहर और सिंपल लगाएंगे पुशअप्स। पुशअप्स में ध्यान रखेंगे पाँव में ज़्यादा गैप नहीं होगा, बॉडी पूरा का पूरा स्ट्रेट रहेगा और पूरा नीचे जाएंगे, जिससे कि आप, इससे आपका आर्म्स इंगेज हो जाएगा और SHOULDER भी थोड़ा बहुत, SHOULDER पे भी थोड़ा बहुत फर्क पड़ेगा। जब आप ऊपर होल्ड करते हो तो स्पीड में नहीं लगाना है, आराम आराम से लगाना है। ऊपर जब होल्ड करोगे तो आपका SHOULDER भी इंगेज होकर आएगा भाई। ये हमारा हो गया EXERCISES नंबर फोर्थ। इसका पुशअप्स पहले नहीं लगाना है आपको, पुशअप्स लगाना है चौथे नंबर पे। इसके बाद हम नेक्स्ट EXERCISES चलते हैं भाई। नेक्स्ट EXERCISES हमारा होने वाला है, नेक्स्ट EXERCISES हमारा होने वाला है साइड लैटरल रेजेस, ठीक है। पांचवा नंबर EXERCISES हमारा होने वाला है साइड लैटरल रेजेस। इससे हम SHOULDER के साइड वाले हिस्से को ट्रेन करेंगे। अगर आप बीस पच्चीस तीस रेपिटेशंस लगा लेते हो, 2 से 3 सेट, आपका SHOULDER बहुत अच्छा दिखेगा भाई। साइड से जो लाइनिंग वगैरह दिखता है वो आपका अच्छा होकर आएगा। इस EXERCISES, ये EXERCISES हमारा हो जाएगा पांचवा नंबर EXERCISES हो जाएगा, जो कि हम EXERCISES लगाने वाले हैं, जिससे कि हमारा SHOULDER बेहतर तरीके से ट्रेन होकर आएगा, साइड SHOULDER. तो इस EXERCISES लगाने के बाद हम BICEPS और SHOULDER दोनों को देख रहे हैं साथ साथ में। तो आपको पूरा का पूरा BICEPS नहीं छोड़ देना है, ना कि पूरा का पूरा SHOULDER छोड़ देना है। SHOULDER के बाद BICEPS पे आना है, फिर BICEPS के बाद वापस से SHOULDER को, SHOULDER पे काम करना है। तो ये BICEPS का हमारा हो गया, सामने रखना है और BICEPS के अंदर वाले हैमर पहले किए थे क्या, तो हम बाहर वाले हिस्से को ट्रेन किए थे, अभी अंदर वाले हिस्से को ट्रेन करना है। तो आप लगाएंगे बिल्कुल सामने रख के ऊपर की तरफ, जिससे कि इनर BICEPS मसल आपका अच्छा हो जाएगा भाई।
तो आपका BICEPS का अंदर वाला मसल्स अच्छे तरीके से पंप हो जाएगा। उसके बाद आप फिर से वापस क्या करेंगे, SHOULDER का EXERCISES करेंगे। सारा EXERCISES बिल्कुल पैटर्न में करना है आपको, जिससे कि shoulder bicep shoulder biceps train होके आएगा। कोई नीड नहीं है जिम जाने का, अगर आप घर पे कर सकते हो, DUMBBELL है आपके पास तो बिल्कुल DUMBBELL के साथ परफॉर्म करो। नेचुरल बिल्ड होगा, बिल्कुल होगा, बस अच्छा खाओ, प्रॉपर EXERCISES करो, रिजल्ट आपको खुद ब खुद दिख जाएगा भाई। ये हम लगा रहे हैं SHOULDER प्रेस। ये SHOULDER प्रेस बहुत बेसिक EXERCISES है, आप लोग देखते होंगे हर कोई इस तरीके से करता है जिससे कि SHOULDER ट्रेन होके आएगा। तो इसको हम लास्ट में रखेंगे, बेसिक EXERCISES है, इसको हम थर्ड लास्ट या तीन चार EXERCISES के बाद इसको रखेंगे, जिससे कि हमारा SHOULDER प्रेस करके हम SHOULDER को तैयार कर लें, एक्टिव कर लें। इसके बाद नेक्स्ट वापस आ जाएंगे हम BICEPS पे। देख रहे हो आप, BICEPS को भी नहीं छोड़ रहे हैं, ना ही पूरा का पूरा SHOULDER को छोड़ रहे हैं, मतलब BICEPS का EXERCISES कर रहे हैं, वापस SHOULDER पे आ रहे हैं। और ये जो EXERCISES है हमारा BICEPS के लिए है, जिससे कि सामने की तरफ रख के सिर्फ एक DUMBBELL से, इसमें ध्यान रखना है एक DUMBBELL यानी कि हमारा वेट हो जाएगा कम, तो रेपिटेशंस हम रखेंगे ज़्यादा। ज़्यादा रेपिटेशंस रखने से क्या होगा, हमारा BICEPS अच्छे से पंप होके आएगा। और हम जो चाहिए कि BICEPS और SHOULDER, तो BICEPS के लिए EXERCISES आपको स्टार्टिंग में नहीं ऐड करना है, दो तीन चार EXERCISES करने के बाद ऐड करना है, जिससे कि आपका बाजू पहले से पंप हो जाए, उसके बाद करोगे तो और अच्छा इफेक्ट मिलेगा आपको। नेक्स्ट हमारा EXERCISES हो जाएगा भाई, जिसमें कि हम करने वाले हैं कॉलर को ट्रेन। इस तरीके से आपको बस ऊपर की तरफ लिफ्ट करना है, हाथ आपके आर्म्स का कोई यूज़ नहीं होगा, सिर्फ आप SHOULDER को ऊपर लेके जाओगे और ट्रैप स्क्वीज, SHOULDER को ऊपर लेके जाओगे, ट्रैप स्क्वीज, इस तरीके से बीस बार, पच्चीस बार, तीस बार लगाओ और फर्क खुद दिखेगा आपको। मैं नहीं बताऊंगा कि ये करोगे तो ये हो जाएगा, भाई देखो सामने में कि किस तरीके से क्या चीज़ पे काम हो रहा है। अब सारा का सारा EXERCISES आपको मैं खुद करके दिखा रहा हूँ। इस EXERCISES से कॉलर बेहतर होकर आएगा, SHOULDER, कॉलर SHOULDER का एक पार्ट हो जाता है, जिससे कि SHOULDER आपका और बेहतर दिखता है। तो ये हम कर लेंगे पंद्रह से बीस कॉलर के लिए। नेक्स्ट EXERCISES हमारा हो जाएगा भाई कॉलर का ही दूसरा नंबर EXERCISES। कॉलर भाई बहुत ही मेन मसल है, अगर आपका कॉलर अच्छा हो जाएगा तो आपका पूरा का पूरा बॉडी बेहतर दिखेगा भाई। और नेचुरली कर रहे हो भाई, अच्छा खा रहे हो, फिर भी बॉडी नहीं बन रहा है, तो ये सारा वेरिएशंस। आज का दिन हमारा था SHOULDER और BICEPS. तो SHOULDER और BICEPS आज का दिन ट्यूसडे का डे है भाई, और आप लोग अगर फॉलो करना चाहते हो तो ट्यूसडे के दिन SHOULDER और BICEPS जैसा जैसा भाई बता रहा जा रहा है करते जाओ, ये हमारा हो जाएगा। इससे भी हमारा कॉलर और SHOULDER पे काम होगा और आपका और बेहतर तरीके से SHOULDER निखर के आएगा। और लास्ट जो हमारा EXERCISES हो जाएगा भाई, जिसमें कि हम बेसिक रखेंगे, दोनों DUMBBELL को सटाना है और फिर पूरा का पूरा ऊपर की तरफ लिफ्ट करना है। इसको आप दस लगाओ, पंद्रह लगाओ, बीस लगाओ, तीस लगाओ, चालीस लगाओ, जितना जान बचे सारा सारा जान इसमें झोंक दो और इससे WORKOUT को फिनिश करो। तो आज का ये सारा EXERCISES हमारा SHOULDER और हमारे BICEPS के लिए था भाई। जिस भाई को ट्रेन करना है सिर्फ DUMBBELL के साथ, तो ये सारा EXERCISES करके अपने SHOULDER को और अपने BICEPS को तगड़ा कर सकते हैं। और ये EXERCISES करके आप SHOULDER को लास्ट में अच्छे तरीके से फिनिश करोगे और बेहतर पंप पाओगे। कहीं भी परफॉर्म कर सकते हो, कोई जिम का नीड नहीं है भाई।